हाय गाइस, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अपना आधार कार्ड डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में अंत तक और जानिए कि आधार कार्ड कैसे डाउनलोड करना है। आधार कार्ड डाउनलोड करने के लिए आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होना बहुत ज़रूरी है। अगर नहीं है तो आप सबसे पहले रजिस्टर करवा लीजिए मोबाइल नंबर, उसके बाद ही आप अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो आधार कार्ड डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद गाइज आपको सर्च कर लेना है W W W dot U I D A I dot G O V dot in, इसे सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद गाइज आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट ये है, देख सकते हैं। इस पर आपको क्लिक करना है, तो क्लिक कर लीजिए इस पर। क्लिक करने के बाद गाइज कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आपको दिख जाता है डाउनलोड आधार। डाउनलोड आधार पर आपको क्लिक करना है। डाउनलोड आधार पर आप क्लिक कर लीजिए। तो चलिए डाउनलोड आधार पर क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पर ओके पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पर देख सकते हैं कुछ समय के लिए प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद आपको देखिए किस प्रकार का इंटरफेस आएगा। आगे क्या करना है वो देखते रहिए। यहाँ पर देखिए इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको डाउनलोड आधार का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर आधार नंबर डालना है और ये जो कैप्चा कोड दिया हुआ है यहाँ पर फिल करना है। तो चलिए आधार नंबर और कैप्चा कोड फिल कर लेते हैं। तो देख सकते हैं आधार नंबर और कैप्चा कोड यहाँ पर फिल कर ली है। सेंड ओटीपी पर क्लिक कर लेते हैं। सेंड ओटीपी पर जैसे ही क्लिक करते हैं गाइस तो जो भी आधार में मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस पर ओटीपी आ जाता है। तो चलिए यहाँ पर फिल कर लेते हैं ओटीपी eight seven nine six nine four. तो देख सकते हैं यहाँ पर ओटीपी फिल कर लिए। ओटीपी फिल करने के बाद वेरीफाई एंड डाउनलोड पर क्लिक करना है। तो चलिए क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर we couldn't complete your request due to temporary errors in setting, यहाँ पर एरर आ गया जिसके कारण डाउनलोड नहीं हुआ। तो फिर से हम क्लिक कर लेते हैं और फिर से यहाँ पर आधार नंबर डालेंगे और सिक्योरिटी कोड डालेंगे। तो चलिए यहाँ पर आधार नंबर और सिक्योरिटी कोड डाल लेते हैं। तो देख सकते हैं फिर से आधार कार्ड नंबर और सिक्योरिटी कोड डाल दिए हैं। सेंड ओटीपी पर क्लिक कर लेते हैं। सेंड ओटीपी पर जैसे ही क्लिक करते हैं गाइस तो मेरा ओटीपी आ जाता है। अब ये ओटीपी हम फिल कर लेते हैं। तो देख सकते हैं ओटीपी फिल कर लिए। अब वेरीफाई एंड वेरीफाई एंड डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। वेरीफाई एंड डाउनलोड पर जैसे ही क्लिक करते हैं गाइस, तो यहाँ पर कुछ समय तक प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद देखिए यहाँ पर कंग्रेचुलेसन लिखा हुआ है, your Aadhaar card has been successfully download. और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है the Aadhaar letter PDF password will be in eight character. आठ कैरेक्टर में आपका आधार कार्ड का पीडीएफ का पासवर्ड होगा। और देखिए यहाँ पर कॉम्बिनेशन किस चीज़ का होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है combination of the first four letter of your name. जैसे मेरा नाम सोनू है तो एस ओ एन यू होगा फोर लेटर, तो कैपिटल लेटर स्टार्टिंग का फोर लेटर होगा आपका नाम का। उसके बाद ईयर ऑफ बर्थ, यानी कि मेरा डेट ऑफ बर्थ है उन्नीस सौ अंठानवे, तो उन्नीस सौ अंठानवे होगा, ये होगा पासवर्ड गाइस। तो चलिए यहाँ पर हम देखते हैं कि कहाँ पर डाउनलोड हुआ है। यहाँ पर देखिए गाइस, मेरा आधार कार्ड डाउनलोड हो चुका है, ऊपर में यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। अब इसे हम ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पर देखिए सबसे पहले यहाँ पर पासवर्ड मांगा जा रहा है, तो पासवर्ड फिल कर लेते हैं। फिल करने के बाद ओपन पर क्लिक करते हैं। ओपन पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो गाइज देख सकते हैं यहाँ पर मेरा आधार कार्ड जो है वो डाउनलोड हो चुका है। तो इस प्रकार से आप काफ़ी आसानी से अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thank you.